आज पूरे भारत वर्ष के लिए बहुत बड़ा दिन होने जा रहा है ये दिन इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्ष्रों में लिखा जाएगा भारत में आज दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी वैक्सिनेशन ड्राइव शुरू हो चुकी है खुद पीम मोदी ने कोरोना वैक्सिनेशन ड्राइव का शुभारम किया है आपको बता दें कि भारत में सिरम इंस्टिट्यूट की कोवी शील्ड और भारत बायो टेक की को वैक्सिन को मनजूरी दी गई है इस टीका करन अभियान के लिए सभी जरूरी तैयारियां कर ली गई है इसे पहले केंद्री स् स्वास्त अपर सचीव डॉक्टर मनोहर अगनानी ने सभी राजियों के प्रमुख स्वास्त सचीवों को पत्र लिख कर टीका करन के दोरान सावधानी बरतने के निर्देश दिये थे वहीं दुबई में पिछले तीन महीनों से वैक्सिनेशन प्रोग्राम जारी है यहां प तक कोरोना महमारी से 2,46,366 से जादा लोगों को कोरोना वाइरस हो चुका है जबकि इस वाइरस से 733 लोगों की मौत हो चुकी है बता दें कि भारत में पहले चरण में हेल्थ वरकर्स, फ्रंट लाइन वरकर्स और डिलिवरी मैन को वैक्सिन्स लगेंगी देश भर के में केवल 100 लोगों को ये वैक्सिन लगाई जाएगी पहली और दूसरी डोस में एक महीने का अंतर होना चाहिए दूसरी डोस कब लगनी है इसकी जानकारी आपको आपके मोबाइल फोन के मैसेश पर आ जाएगी किन्हें वैक्सिन लगेगी जिन्हें कोई बीमारी है जैसे हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज या कोई और बीमारी उन्हें ये वैक्सिन लग सकती है चलिए अब आपको कुछ खास बाते बताते हैं दूबई में चल रही वैक्सिनेशन प्रोसेस के बारे में यहां लोग वैक्सिनेशन के लिए अपॉइन्मेंट के साथ आते हैं ताकि हॉस्पिटल में भीड ना हो और फिर अपनी बारी का इंतजार आराम से बैठ कर करते हैं वैक्सिन लगने के बाद उन्हें 30 मिनट तक आप्जर्वेशन में रखा जाता है भारत में 18 साल से कम उम्र के लोगों, गर्वती महिलाओं और स्तन पान कराने वाली महिलाओं को वैक्सिन नहीं दी जाएगी जिने कोई भी ऐलर्जी है या वो लोग जो कोरोना पॉजिटिव होने के बाद प्लाजमा थेरिपी से ठीक हो चुके हैं दुबई का वैक्सिनेशन प्रोसेस क्या है? दुबई ने अपने COVID-19 टीका करन की शुरुवात एक वरिष्ट नागरिक और नर्स के साथ लॉंच की थी इसके बाद एक पैरा मिलिटरी, एक पुलिस अधिकारी और एक ड्राइवर दुबई में डोज लेने वाले पहले लोगों में से थे UAE में टीका करन अभियान में भाग लेना वॉलेंटरी है यानि वहां लोग अपनी मर्जी से वैक्सिन लगवा सकते हैं दुबई में वैक्सिनेशन प्रोसेस के बारे में जब हमारी बात एक्सपर्ट से हुई तो उन्होंने बताया हमारा लक्ष अभी भी कम्यूनिटी को सेफ रखना है इसलिए हम वैक्सिन लेने के बाद लोगों से मास्क पहनने लगातार हाथ दोने और सोशल डिस्टेंसिंग बनाये रखने को कहते हैं और यही हमारी एडवाइस है कम्यूनिटी को सेफ रखने की दुबई के वैक्सिनेशन प्रोग्राम में कहा गया है कि रोल आउट के पहले चरण में साथ साल से जादा उमर के नागरिकों पुरानी बिमारी वाले लोगों के साथ-साथ फ्रंट लाइन वर्कर्स को टार्गेट किया जाएगा दूसरे चरण में पबलिक और प्राइविट सेक्टर में फ्रंट लाइन वर्कर्स शामिल होंगे तीसरा इंपोर्टेंट फिल्ड वर्कर होंगे और आखिर में आम जनता होगी